film इंडस्ट्री के कई ऐसे एक्टर हैं जो अपने बेबाक अंदाज के चलते हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। उनकी हर बात से इंडस्ट्री में एक नई बहस छिड़ जाती है। अस्सी नब्बे के दशक के एक बड़े स्टार भी है जो अक्सर अपने बयानों के चलते चर्चा में रहते हैं। अब उन्होंने amitabhbacchan के करियर पर भी सवाल उठाया है। ये अभिनेता और कोई नहीं बल्कि hindi Cinema के दिग्गज Naseeruddin Shah है। उन्होंने अपने करियर में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया, लेकिन अब अपने काम से ज्यादा वो बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं। बीते दिनों उन्होंने विवेक सक्सेना की film द कश्मीर फाइल्स को खतरनाक बताया था। अब उनका एक पुराना वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो amitabhbacchan और उनके करियर पर सवाल उठाते नजर आते हैं। bollywood के शहंशाह कहे जाने वाले amitabhbacchan ने अपने करियर में ब्लॉकबस्टर फिल्मों में काम किया। उनके किरदारों को दर्शक आज भी नहीं भूलते। लेकिन इसको लेकर Naseeruddin Shah ने कहा कि amitabhbacchan ने अब तक के करियर में कोई ग्रेट film नहीं दी है। हालांकि उनका कहना है कि वो Big B को एक अच्छा एक्टर मानते हैं। बता दें, सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे इस इंटरव्यू पर यूजर भी खूब रिएक्ट कर रहे हैं। जहां इस वीडियो पर कुछ फैंस ने नाराजगी जाहिर की है, तो कुछ फैंस ने उनके इस वीडियो की तारीफ भी की है। कुछ यूजर ने वीडियो पर लिखा है कि बिल्कुल ठीक है, मोहरा, जलवा और चमत्कार जैसी फिल्में ग्रेट है, लेकिन शोले ग्रेट नहीं है। तो कुछ यूजर्स ने Naseeruddin Shah को सही करके अपना ओपिनियन भी रखा है।